नमस्कार दोस्तों, साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले जाने वाले पहले टी ट्वेंटी मुकाबले के लिए नए कप्तान बनते ही सूर्य कुमार यादव ने एक बार फिर से युवाओं से भरी टीम इंडिया का फाइनल प्लेइंग 11 का ऐलान कर दिया है। आपको बता दें कि रोहित शर्मा और हार्दिक पांड्या के गैर मौजूदगी में सूर्य कुमार यादव ने एक बार फिर से अफ्रीका दौरे के लिए टीम इंडिया की टी ट्वेंटी कमाल संभालते नजर आएंगे। और हाल में ही सूर्या की अगुवाई वाली युवा टीम ने अनुभवी खिलाड़ियों से भरी ऑस्ट्रेलियाई टीम को पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज में चार एक की शर्मनाक मात देकर सीरीज पर भी कब्जा जमाया है। और ऐसे में सूर्या का कॉन्फिडेंस हाई लेवल में पहुंच चुका है, इसलिए सूर्या ने अफ्रीका दौरे के लिए टी ट्वेंटी सीरीज को मद्देनजर रखते हुए अपने बड़े बयान में कहा, मैं काफी खुश हूं कि मेरी कप्तानी में टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया टीम से वर्ल्ड कप में मिली शर्मनाक हार का बदला ले लिया है और चार एक से टी ट्वेंटी सीरीज में शर्मनाक मात भी दे दिया है। लेकिन हमारी परीक्षा अभी यही खत्म नहीं हुई है, क्योंकि हमको अफ्रीका दौरे के लिए जाना है, जहां पर तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज हम सभी खिलाड़ियों को खेलनी है। मैं जानता हूं कि अफ्रीका को उन्हीं के मैदान पर जाकर हराना बेहद ही ज्यादा मुश्किल है, लेकिन हमारे युवा भी जिस कदर फॉर्म में चल रहे हैं, उनकी फॉर्म को देखकर वैसा लगता है कि वे अफ्रीका दौरे की सीरीज टीम इंडिया को जीता कर ही मानेंगे। और अब वैसे में हम अफ्रीका के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में बिना कोई रिस्क लिए शानदार लय में चल रहे ग्यारह धुरंधर खिलाड़ियों के साथ मैदान पर उतरना चाहेंगे। दोस्तों, सूर्या के ऐसे बयान आप सभी को कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं। और साथ ही साथ अगर आप भी सूर्या को एक बेहतरीन बल्लेबाज मानते हैं तो वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर लीजिएगा। चलिए तो दोस्तों, आप नजर डालते हैं सूर्या के द्वारा ऐलान की गई टीम इंडिया की खतरनाक प्लेइंग 11 के ऊपर। दोस्तों, आपको बता दें कि भारत और साउथ अफ्रीका के बीच पहला टी ट्वेंटी मुकाबला दस दिसंबर को खेला जाएगा, तो वहीं दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला बारह दिसंबर और तीसरा और अंतिम टी ट्वेंटी मुकाबला चौदह दिसंबर को देखने को मिलेगा। और ये तीनों ही टी ट्वेंटी मुकाबला अफ्रीका के तेज मैदान पर भारतीय समय अनुसार रात साढ़े नौ बजे से शुरू होगा, जिसमें टीम इंडिया की ओपनिंग जोड़ी में यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल देखने को मिलेंगे। और ये दोनों ही ओपनर्स बल्लेबाज टी ट्वेंटी फॉर्मेट में टीम इंडिया को अपनी तूफानी बल्लेबाज के दम पर ताबड़तोड़ अंदाज में एक तूफानी शुरुआत दिलाने की काबिलियत रखते हैं। हालांकि ऋतुराज गायकवाड़ का नाम भी टीम इंडिया के स्क्वाड में शामिल है, लेकिन पहले टी ट्वेंटी मुकाबले के लिए इनको टीम इंडिया से बाहर रखा गया है। दरअसल सूर्या का मानना है कि ऋतुराज गायकवाड़ बल्लेबाजी करते हुए काफी ज्यादा वक्त लेते हैं और टीम इंडिया के पास मिडल ऑर्डर्स बल्लेबाजी में रिंकू सिंह और जितेश शर्मा समेत चार तूफानी बल्लेबाज मौजूद है, जो अपने तूफानी बल्लेबाज के दम पर टीम इंडिया को एक बेहतरीन स्कोर तक पहुंचाने की काबिलियत रखते हैं। और ऐसे में टीम इंडिया का मिडिल ऑर्डर अभी काफी ज्यादा मजबूत है, इसलिए कप्तान सूर्य कुमार यादव ने टीम इंडिया की ओपनिंग जोड़ी में यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल जैसे तूफानी बल्लेबाज को टीम इंडिया में खेलने का मौका दिया है। और तीसरे नंबर पर श्रेयस अय्यर बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे, जो कि फिलहाल काफी ज्यादा फॉर्म में चल रहे हैं। और चौथे नंबर पर तीन सौ साठ डिग्री के नाम से मशहूर भारतीय कप्तान सूर्य कुमार यादव बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे, जो कि सिर्फ और सिर्फ तूफानी बल्लेबाजी ही करना जानते हैं। और पांचवें नंबर पर टीम के फिनिशर कहे जाने वाले रिंकू सिंह बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे। और दोस्तों, ये तो आप सभी जानते हैं कि जब भी टीम इंडिया को कम गेंदों में ज्यादा रनों की दरकार होती है तो रिंकू सिंह को ही मैदान पर बल्लेबाजी करने के लिए उतारा जाता है, क्योंकि रिंकू सिंह के अंदर ये काबिलियत है कि वे कम गेंदों में अपने तूफानी बल्लेबाज के दम पर बड़े से बड़ा पहाड़ जैसे लक्ष्य को खाप में मिलाने का काबिलियत रखते हैं। और हाल में ही रिंकू सिंह ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी अपना आक्रामक रवैया अपनाया था। तो वहीं छठवें नंबर पर टीम इंडिया के विस्फोटक विकेट कीपर बल्लेबाज जितेश शर्मा बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे, जिन्होंने हाल में ही ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपने तूफानी बल्लेबाज के दम पर कई सारी आक्रामक पारियां खेली थी। और अगर टीम इंडिया की ऑलराउंडर्स की बात किया जाए तो बल्लेबाजी और गेंदबाजी के दम पर धमाल मचाने वाले टीम इंडिया के स्टार ऑलराउंडर में सर रविंद्र जडेजा देखने को मिलेंगे। और हाल में ही रविंद्र जडेजा ने वर्ल्ड कप में अपनी तूफानी बल्लेबाजी और घातक गेंदबाजी के दम पर लाजवाब का प्रदर्शन किया है। ऐसे में रविंद्र जडेजा फिलहाल काफी शानदार लय में चल रहे हैं और टीम इंडिया के उपकप्तानी का भी कमाल संभालते नजर आएंगे। दोस्तों, टीम इंडिया की गेंदबाजी की बात किया जाए तो स्पिन गेंदबाजी में रवि बिश्नोई और कुलदीप यादव में से किसी एक स्पिन गेंदबाज को ही टीम इंडिया की प्लेइंग 11 में खेलने का मौका मिलेगा, क्योंकि दोनों ही लाजवाब फॉर्म में चल रहे हैं। तो वहीं भारतीय टीम के तेज गेंदबाज में चार तेज गेंदबाज को मौका मिला है। आपको बता दें कि तेज गेंदबाजी में मोहम्मद सिराज की वापसी देखने को मिलेगा और इनके साथ ही साथ मुकेश कुमार और दीपक चाहर भी तेज गेंदबाजी की भूमिका निभाते नजर आएंगे।